अगर इस चैनल में नए हो तो I create videos related to YouTube, Instagram growth and photography tips तो अगर इमने किसी वी topic में interested हो, consider subscribing और ये चैनल की पहली वीडियो होने वाली है about photo editing इसमें मैं बताने वाला हूँ कि मैं अपनी Instagram में जो pictures दालता हूं उन्हें मैं कैसे edit करता हूँ तो इस video में हम बात करेंगे moody urban effect के बारे में and आप अपनी pictures को moody urban effect में कैसे edit कर सकते हो तो make sure to watch this video till end क्योंकि मैंने इसमें proper एक-एक step बताया है कि मैं कैसे अपनी picture edit करता हूँ हो तो आप अपनी picture को साथ में edit कर सकते हो क्या करो अपनी picture को side में open कर लो light room में and यह में जो मैं steps बता रहा हूँ उन्हें follow करते जाओ आखरी तक और आपकी picture भी बिलकुल ऐसे ही दिखने लगे जैसे मेरे picture दिखती है अगर interested हो make sure to watch this video till end और अगर अच्छी लगे तो please give it a like यार थोड़ा support कर दो तो हम लोग edit करने वाले हैं इस picture को इसको सबसे पहले export कर लेते हैं lightroom में इसको मैंने lightroom में export कर लिया है अब चलते हैं lightroom आप पर यह picture वहां पर आ चुकी होगी यह आ गए picture यह मैंने से open कर लिया अब करते हैं स्क्राइट जो मैं steps बता रहूं इसको follow करते जाना सबसे पहले हैं चलेंगे lights पर exposure को थोड़ा से कम कर दो मैंने माइस 18 कर दिया है माइस 18 से माइस 50 के असपास अपने exposure को contrast को थोड़ा हमें बढ़ाना है round 50 करना हमें contrast को contrast को बढ़ा के 50 के असपास आप भी कर लेना contrast 50 कर दिया हमें फिर आकि बात highlights की highlights को थोड़ा हम कम करेंगे highlights को हमने कर दिया माइस 22 shadows shadows को हमें जाला कुछ नहीं करना है थोड़ी सी shadow बढ़ानी है shadow को हम लोग कर लेते हैं plus 14 उसके बाद आता है whites whites को माइनस करेंगे whites को कर देते हैं minus around 70 और फिर ब्लाक ब्लाक को हम बढ़ाएंगे black को अब कर देंगे plus 60 आसपास plus 60 आपने black को और यह पिक्चर में इत्ता चींज है अब कर पे जाना है कर फो में थोड़ा सा नीचे से यहां से इसके बाद हम लोग यहां जाएंगे आणड अब हमें temperature और टेंट में जादा कुछ नहीं करना है हमें क्या करना वेप्रेंस को बढ़ाना वेप्रेंस को मोग कर देते हैं जिए राउंड प्लस 46 और हम saturation को कम करेंगे हमने विपन को बढ़ाया है saturation को थोड़ी कम करेंगे saturation काम ने कर दिया है माइनस 10 अब जाते हैं color mix पे color mix में सबसे पहला हमारा है red तो red को क्या करना है you go जो है माइनस 10 की आस पास करेंगे रेट से में हमारी lips में changes आ रहे हैं तो आपको अपने lips को देखना है और इसके recording करना है इसे saturation बढ़ाऊंगा तो ये टाक हो जाएगा तो saturation थोड़ी से बढ़ा लो like plus two कर लो थोड़ा सा and luminance भी आपको इसके recording लगना है तो मैं हम फुड़ा सा इसको luminance कढ़ा दिये तो इसा pinkish type effect देगा lips में तो यह हो गया red फिर आते हैं orange पे orange हमारे skin का color है तो आपको orange अपने according set करना है कि आपके skin color क्या है तो आप कैसा दिखाना चाहते हो लोगों को तो जैसे मैंने saturation में कम करूंगे तो एक तम light होता जाएगा तो मैंने saturation around कर दी इसकी minus 20 के असपा सिर्फ माइनस 18 कर दी और इसका जब आप luminance बढ़ाओगे तो आपका यह color में चाहिए तो अगर आप थोड़ा चाहिए बढ़ाते हो तो यह आपके color में चाहिए तो यह आपके color में चाहिए तो आपका फेस ब्राइट देखने लगेगा अब आते हैं हम यह यलो कलर रूपर इसमें ज्यादा चाहिए नहीं करना है यह आपन का जो background में रोड है उसका color ह ढाइं तो हम इसको डी सचछे करेंगे मृस्ट आप इसको डी सचाहिट कर दे क्लिके लेकिन हमारे shirt में टीशिट में भी effect हो रहा है तो हमें इसको डी सटेट नहीं करना हिसको हमें around –66 रखना है और फिर आते हैं ग्री जब अप अरवन करते हो तो आपको green को पैसे त्पू कोई पिक्चर है उसमें अगर आपने ग्रीन कले का कुछ नहीं पहना तो आप सेचुरेशन जीरो कर देना इसमें सेचुरेशन माइनस एट की है और लुमिनस थोड़ा बढ़ा देते हैं ताकि आपकी टी शिर्ट में वह थोड़ा सा नियोन का जो ब्राइट वाला एफेक्ट ẹटाव कोब मारी 103 कर दो तु कि बलु माई सांवा अब करोगे जब आपने कुछ ब्लू कःणि गलर नहीं हुआ है जाए यौको फोर नखाट तो पूरा-100 कर दो फेल अटाट यह वी महींने समर्च है और इसको डन कर दिया हमने अब आतý है नेक्स्ट एक्सट कि कुछ नहीं करना है clarity थोड़ी से बढ़ा दो क्या होता है यह ना कि जब अप अरवन एडिट करते हो तो अरवन एडिट में clarity जाधा होती है clarity मैंने कर दी अप्लस 35 के असपास फिर आता है डी है यह को भी बढ़ा दो इसको हमने कर दिया अराउंड प्लस 20 अराउंड 20 कर दिए इसको यह को पिक्चर एकदम शार्प दिखने लगेगी शार्प और एकदम contrast ज्यादा है clarity है तो पिक्चर एकदम शार्प सी दिखेगी फिर इस पर इसको हम लोग माइनस 10 कर देंगे माइनस 10 या 12 कर देंगे 12 कर दिया अब बार यह split tone की split tone पर जाते है split tone को अपनको highlights को करना है 219 219 पर लेकर जाना है और जो इसका saturation वह आरांड 10 क्या सपास रखेंगे यह तो एक डुन आइंटीन क्या स्पास रखेंगे और सैचरेशन 10 क्या स्पास रखेंगे शेडो सको भी हमको 219 क्या सपास लेके जाएंगे और इसमें saturation अम आरांड 5 प्या सपास रखेंगे यहामने saturation कर दिया अभी लास्ट आता है यहां गए शापनिंग हमें इसको शाप कर अपनी पिक्चर को थोड़ी सी तो हमने इसको प्लस 20 कर दिया और अब बात आती है नॉइस रिदक्शन की जनरली जो यह एफेक्ट होता है इसमें नॉइस रिदेक्शन बहुत जादा रखा जाता है बट मुझे वह पसंद नहीं है तो मैं नॉइस रिदेक्शन रखूंगा राउंड 14 ठीक है और कलर नॉइस रिदक्शन को हम लोग कर देंगे राउंड आठ है दस के आसपास तो आठ मैंने कदर नॉइस रिदेक्शन को कर दिया है और यह पिक्चर रेडी है अर्बन एडि अगर इस पिक्चर में लगाता हूं तो यहां मैं गया और यह की मैंने पेस्ट सेटिंग्स यह देखा पिक्चर एक तम टाक सी होगी बस इसमें इक चीशी सीन्स करना है जो हमने वह किया था ग्रीन वाला यहां पे गए कलर मिक्स पे गए ग्रीन पे गए अन्ड इसको पू ब्राइट होगा इसके अब हमें इसमें हाइलाइट सकम लग रहे है थो फोड़ा पढ़ा देंगे थोड़ी शी एडिट होगी अर्फञन था है एक और चीज इन्होंने ब्लू पहना हुआ है तो हम लग जाएंगे वाप्ष कलर में यह सुछ थोड़ा सा उथा देंगे माइस 36 पिक्चर अरवन में पिट होगी आई होग कि आपके पिक्चर भी बिल्कुल ऐसी दिख रही होगी जिसे मेरी पिक्चर दिख रही है अगर आपको कोई डाउट है या फिर आपको कुछ समझ में नहीं आए तो आप मुझे इंस्ताग्राम में डीम कर दो मैं आपको जो मुझे कमेंट सेक्षिन में बता दो मैं अब डेली वीडियो करने वाला हूँ इस चैनल पर तो आपको डेली शाम को एक वीडियो मिलेगी ही मिलेगी सोशल बीन पर मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक केर पीस